नमस्कार दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और उसे ऑल पे कर दें ताकि सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिले। Hello guys, welcome to Dwivedi classes Prayagraj. कैसे हो आप सब भाई, कैसे दिन कट रहे हैं लॉकडाउन में? Environment की जो सीरीज शुरू किया है उसका नेक्स्ट पार्ट लेके हाजिर हूँ। आज भी वही चैप्टर है सजीव जगत, लेकिन आज जो ऐसे क्वेश्चंस हैं जो किसी न किसी एग्जाम में ज़रूर पूछे गए हैं, यानी कि उस चैप्टर से बिल्कुल इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का निचोड़ लेके आया हुआ हूँ इस वीडियो में। तो दोस्तों ध्यान से देखिएगा शुरू से लेकर लास्ट तक, बहुत ही मज़ा आने वाला है, आपकी बड़ी आसानी से तैयारी हो जाएगा। ठीक है, उससे पहले दो लाइन आप लोगों के लिए कि तसव्वुर में तेरी सूरत है तो क्या हुआ, तुझे भी तो मेरी ज़रूरत होनी चाहिए। घर के पास में मंदिर हो या ना हो, घर के अंदर भगवान की मूरत होनी चाहिए। तो दोस्तों शुरू करेंगे आज का वीडियो, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एक एक क्वेश्चन देखिएगा, शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर दिया करें और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया करें ताकि आप लोगों को बेहतरीन वीडियोस मिलते रहें। ठीक है, तो Environment की सीरीज़ जो चल रही है बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। चलिए शुरू करेंगे आज का question number one. Question number one कह रहा है, प्रकाश संश्लेषण क्रिया में पादपों के द्वारा वातावरण में कौन सी गैस अवशोषित होती है? बहुत ही नॉर्मल क्वेश्चन है। पहला ऑप्शन है ऑक्सीजन, दूसरा ऑप्शन है नाइट्रोजन, तीसरा है कार्बन डाइऑक्साइड और चौथा है जलवाष्प। आपको <coughs> पता है कि जो पेड़ पौधे होते हैं <coughs> वो क्या करते हैं, ऑक्सीजन रिलीज़ करते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब करते हैं, यानी कि ऑक्सीजन वो छोड़ते हैं। तभी तो कहा जाता है ना कि हमारे पर्यावरण में अधिक से अधिक पेड़ पौधे होने चाहिए तब ताकि सभी जीव जंतुओं को ऑक्सीजन की आपूर्ति में कमी ना हो, समस्या ना हो। ठीक है, इसलिए इसका ऑप्शन तो आप समझ ही गए होंगे, सी ऑप्शन है, यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड गैस वो अवशोषित करता है और ऑक्सीजन वो छोड़ता है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर टू देखेंगे। कांटेनुमा पत्तियों को दर्शाकर एक शिक्षक किस प्रकार के पौधों के बारे में बता रहा है? पहला ऑप्शन है स्थलीय, दूसरा है जलीय, तीसरा उभयधर्मी, चौथा मरुस्थलीय। तो आपको पता है जो कांटेदार पौधे कहाँ होते हैं, मरुस्थल में ही होते हैं। यानी ये जो पौधा होगा क्या होगा, मरुस्थलीय होगा। ठीक है, चलिए ला अगला क्वेश्चन देखेंगे, थर्ड क्वेश्चन, निम्नलिखित पौधों में से कौन सा एक वृक्ष का उदाहरण है? ठीक है, बरगद, गुलाब, मेहंदी, तुलसी। दोस्तों ये जो बरगद, गुलाब, मेहंदी आप तुलसी देख रहे हो, सॉरी बरगद नहीं, गुलाब, मेहंदी, तुलसी, ये वृक्ष में नहीं आते हैं। ठीक है, तो वृक्ष में इनमें से कौन से आता है, बरगद में आता है। तो चलिए देखेंगे क्वेश्चन नंबर फोर में क्या है भाई। क्वेश्चन नंबर फोर है, कीट भक्षी पादप किस मृदा पर उगते हैं, उनमें कौन सा तत्व नहीं होता है? दोस्तों कीट भक्षी पादप से आप समझ ही रहे होंगे, ऐसे प्लांट्स जो कीटों को खाते हैं, ठीक है, उन्हीं को हम कीट भक्षी कहते हैं।
तो इनमें कहता है कौन सा तत्व नहीं होता, नाइट्रोजन नहीं होता, पहला ऑप्शन बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, निम्नलिखित इनमें से कौन द्विबीजपत्री पौधा है? बांस, केला, गन्ना, सरसों। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो कौन सा है? सरसों है। ठीक है, चलिए लास्ट क्वेश्चन देखें, लास्ट नहीं, क्वेश्चन नंबर सिक्स देखेंगे क्या है। पौधों में जल का अधिग्रहण किसके द्वारा होता है? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जाइलम। ठीक है, आ, ये पौधों में जल का अधिग्रहण किसके द्वारा होता है? जाइलम के द्वारा होता है। क्वेश्चन नंबर सेवन देखेंगे, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा अलग समूह से संबंधित है? आम, इमली, नारियल, नीम। तो इस सबसे अलग कौन सा इसमें? नीम है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर एट पे आते हैं। ये देखिए क्वेश्चन नंबर एट है, विज्ञान के एक शिक्षक को मैंग्रोव पादपों की तलाश हेतु विद्यार्थी को किस क्षेत्र में <coughs> खोज के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए? <coughs> पहला ऑप्शन है मरुद्भिद क्षेत्र में, दूसरा है लवणोद्भिद दलदल में, और तीसरा गर्म व आर्द्र क्षेत्र में, चौथा शीत क्षेत्र में। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है बी वाला है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नाइन क्या है, प्रक्रिया जिसके द्वारा पौधे प्रजनन करते हैं क्या कहलाती है? इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? पहला ऑप्शन है प्रकाश संश्लेषण, दूसरा है वाष्पीकरण, तीसरा संघनन, चौथा परागण। दोस्तों इसको परागण कहते हैं। ठीक है, शैक या लाइकेन क्या होते हैं? तो परजीवी होते हैं, रसायन पोषी, अपघटक या फिर सहपोषी। तो ये होते हैं सहजीवी। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन है, ये हमारा लौंग और केसर पौधे के किस भाग से प्राप्त होते हैं? जड़, तना, फूल, फल। तो दोस्तों ये फूल से प्राप्त होते हैं। ठीक है, लौंग और केसर कहाँ से प्राप्त होते हैं? फूल से। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, घटपर्णी पादपों का एक ऐसा विशिष्ट प्रकार है जो चूहों, मेढकों, कीड़ों मकोड़ों का शिकार करते हैं। इस पादप से एक विशेष गंध निकलती है जो इन जीवों को अपनी ओर आकर्षित करते हैं। हमारे देश में यह पादप कहाँ पाया जाता है? <coughs> मणिपुर, मिजोरम में, असम में, मेघालय में। ठीक है, तो दोस्तों इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है मेघालय में, यानी ऑप्शन डी इसका बिल्कुल करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, कह रहा है किसी जगह के फ्लोरा और फौना सूचित करता है। ठीक है, पहला ऑप्शन है पेड़ पौधों एवं जंतुओं को, दूसरा मछलियों एवं पेड़ पौधों को, जंतुओं मछलियों को और पक्षियों एवं पेड़ पौधों को। दोस्तों ए ऑप्शन, यानी फ्लोरा और फौना जहाँ भी लिखा है आप समझिए वहाँ पर पेड़ पौधों और जंतुओं की बात हो रही है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, प्रकाश संश्लेषण संपादित होता है आ, सभी पौधों द्वारा, सभी जंतुओं एवं पौधों द्वारा, हरे पौधों द्वारा, वायरसों द्वारा। तो दोस्तों प्रकाश संश्लेषण तो हरे पौधों में ही होता है, यानी कि ऑप्शन सी इसका बिल्कुल करेक्ट है। पृथ्वी का अपमार्जक कौन है? पहला ऑप्शन है जीवाणु व कवक, तो यही तो है, है ना, यही अपमार्जक है। <clears throat> क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, पौधों में प्रकाश संश्लेषण क्रिया किस रंग में सबसे अधिक होती है? नीला, पीला, लाल, हरा। तो दोस्तों इसका जो सही ऑप्शन है वो है लाल, यानी कि प्रकाश संश्लेषण क्रिया किस रंग में सबसे अधिक होती है? लाल रंग में होते हैं। <clears throat> प्रकृति में ऑक्सीजन का प्रमुख स्रोत क्या है? समुद्री जल, वर्षा जल, पर्यावरण, हरे पौधे। तो यहाँ हम लिखेंगे हरे पौधे। अभी मैंने बताया था कि जो पौधे होते हैं ऑक्सीजन को रिलीज़ करते हैं, ठीक है। और ये अगले क्वेश्चंस हैं, अगला पार्ट है ये, इसमें भी स्पेशली वही क्वेश्चंस लिए गए हैं जो किसी न किसी एग्ज़ाम में पूछे गए हैं और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आगे भी एग्ज़ाम में पूछने के लायक हैं, ठीक है। आपका हृदय एक दिन में लगभग कितनी बार धड़कता है? तो आपको दोस्तों मालूम ही होगा जो हमारा हृदय होता है एक मिनट में बहत्तर बार धड़कता है, है ना। <clears throat> और एक घंटे में आ, कितने मिनट होते हैं? साठ होते हैं, यानी कि अगर मैं कहूँ कि एक घंटे में कितनी बार धड़केगा तो बहत्तर गुणे साठ कर देंगे, ठीक है। फिर एक दिन में कह रहा है तो एक दिन में आपको पता है चौबीस घंटे होते हैं, यानी कि एक दिन में जो होगा चौबीस गुणे बहत्तर गुणे साठ, इसका दोस्तों मल्टीप्लाई करेंगे तो वही एक लाख समथिंग कुछ आएगा, एक लाख तीन हज़ार समथिंग, ठीक है। तो इसका ऑप्शन यानी जो करेक्ट है वो है सी। आपका हृदय दिन भर में कितनी बार? एक लाख बार धड़कता है। <clears throat> मनुष्य के हृदय में कितने कक्ष होते हैं? तो एक, दो, तीन, चार, चार कक्ष होते हैं मनुष्य के हृदय में। विश्रामावस्था में स्वस्थ व्यक्ति की हृदय की प्रति मिनट धड़कन क्या होती है? बहत्तर, सत्तर, पचहत्तर, अस्सी। तो ये तो बहत्तर होती है, अभी बताया ऊपर हमने, है ना। अगला क्वेश्चन है, हमारे शरीर में के किस अंग द्वारा अमोनिया को यूरिया में बदला जाता है? पहला ऑप्शन है यकृत, दूसरा है वृक्क, तीसरा है फेफड़े, चौथा है हृदय। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है यकृत। मनुष्य के शरीर की जैव <clears throat> रासायनिक प्रयोगशाला है। जैव रासायनिक प्रयोगशाला हम किसे कहते हैं? आमाशय, यकृत, आंत, वृक्क। तो यहाँ भी कौन सा होगा? यकृत होगा, ठीक है। चलिए अब स्पेशली ctet में पूछे गए प्रश्न, अब अभी मैं कौन से कर, अब जो क्वेश्चन आ रहे हैं ये केवल ctet में पूछे गए हैं, ठीक है। हालांकि ये नहीं कहता कि और किसी एग्जाम में नहीं पूछे गए होंगे, पर ये जो कलेक्शन लिया गया है वहीं से लिया गया है। पहला है, बगुला भैंस पर बैठता है क्योंकि, क्या ऑप्शन है? पहला, बगुला भैंस को डराना चाहता है, डरा के क्या करेगा भाई, उसे अंडरवर्ल्ड डॉन थोड़ी बनना है, यानी कि ये ऑप्शन तो कहीं से ठीक लगता ही नहीं है। दूसरा क्या है, बगुला तथा भैंस में सहजीवी का संबंध है। हाँ, ये बात फिट बैठती है। फिलहाल और भी ऑप्शन देख लेते हैं। बगुला <coughs> मनोरंजन के लिए भैंस पर बैठता है, ऐसा भी नहीं है, भैंस कौन सा गाना सुनाती है उसको। चौथा, भैंस बगुले को एक स्थान से दूसरे स्थान तक आने जाने में मदद करती है। हाँ, ये भी ठीक नहीं है, वो कोई किराया थोड़ी लेती है, यानी कि बी ऑप्शन ही दोस्तों इसका बिल्कुल करेक्ट है। ठीक है, चलिए अब अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से जड़ का कौन सा कार्य सीधे पौधों के लिए नहीं है? ठीक है, पहला जल तथा खनिजों का अवशोषण करना, भोजन भंडारण संचित करता, ह्यूमस उपलब्ध कराना, पौधे को सहारा देना। दोस्तों शुरू के तीनों ही हैं, ठीक हैं, नहीं शुरू के ए, मतलब ए बी और डी तो ठीक है, सी ठीक नहीं है। तो यही पूछा ही गया कि कौन सा कार्य पौधे के लिए नहीं है, तो ये सी वाला नहीं है, इसलिए हमने सी ऑप्शन पे लगा दिया। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसकी सुनने की शक्ति इतनी तीक्ष्ण होती है कि वह वायु के पत, वायु से पत्तों के हिलने की ध्वनि और घास पर किसी जानवर की चलने की ध्वनि में अंतर कर सकता है? तो भाई ये शिकारी होगा कोई, अंतर करने की ज़रूरत किसको पड़ेगी, वही जो शिकार करते हैं ऐसे जानवर। ऑप्शन क्या है, कुत्ता, बाघ, गिद्ध, रेशम का कीड़ा। तो बाघ ही यहाँ पे सही होगा। ठीक है, बाघ की ऐसी कैपेसिटी होती है कि भैया वो एकदम पहचान लेता है तभी अपने शिकार को पकड़ता है। अगला क्वेश्चन है, खेजड़ी वृक्ष के बारे में सही कथनों को चुनिए। <clears throat> वैसे यहाँ पर नीचे कूट दिया है, उसका हमें इस्तेमाल करना है। ठीक है, पहला ऑप्शन है यह मुख्यतः रेगिस्तानी क्षेत्रों में पाया जाता है। दूसरा, इसमें जल की अधिक आवश्यकता नहीं होती है। यह एक छायादार वृक्ष है जिसमें छाया में बच्चे खेलना पसंद करते हैं। हम्म <clears throat> और यह अपने तने में जल एकत्र करता है, लोग पतले पाइप से इसको पीते हैं। तो इसका दोस्तों सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। ठीक है, टू थ्री फोर यहाँ भी लिख दिया है, यहाँ भी मिसप्रिंट हो गया होगा, ये फोर ही होगा, यहाँ कुछ और होना चाहिए फिर। ठीक, चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है, कह रहा है हाथियों के विषय में नीचे दिया गया कौन सा कथन सही है। पहला ऑप्शन है वयस्क हाथी एक दिन में दो क्विंटल से भी अधिक पत्ते खा लेता है। नहीं, ये तो ठीक नहीं है। दूसरा क्या है, हाथी दिन में आठ से दस घंटे सोता है, ये भी ठीक नहीं है, ऐसा ऐसा कुछ नहीं है। हाथी अपना अत्यधिक भार होने के कारण बहुत आराम करता है, नहीं ये भी कुछ ठीक नहीं है। फिर क्या है, तीन महीने के हाथी के बच्चे का भार लगभग सामान्यतः दो क्विंटल होता है, यही इसका करेक्ट ऑप्शन है, यानी कि डी वाला सही है। क्या हाथी के बारे में क्या सही यहाँ पे पता चला कि मतलब तीन महीने का जो हाथी का बच्चा होता है उसका भी जो वेट होता है लगभग दो क्विंटल होता है। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित कथन चुनिए। ये भी हाथी से रिलेटेड ही है दोस्तों, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट में क्या है, हाथी गंदले पानी में खेलना पसंद करते हैं क्योंकि इससे इनके शरीर को ठंडक मिलती है। तो हाँ, ये तो सही बात है। दूसरा, अधिकांश हाथी दिन में दस घंटे आराम करना और सोना पसंद करते हैं। इस बात का खंडन तो पिछले क्वेश्चन में ही किया जा चुका है, यानी इसको तो हटा ही दें। फिर है, तीन महीने के हाथी के वजन लगभग 200 किलोग्राम होता है, ये भी ठीक है। अधिकांश बड़े हाथी एक दिन में लगभग 100 किलोग्राम <coughs> पत्ते झाड़ियाँ खा लेते हैं, ये भी ठीक है। यानी वन, थ्री एंड फोर ऑप्शन सही है, जो कि सी में हमें मिल रहा है, इसलिए इसका सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है, रेगिस्तानी ओक के बारे में सही कथन चुनिए। पहला ऑप्शन है, यह पेड़ ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है, बिल्कुल सही बात है, जो रेगिस्तानी ओक होता है ऑस्ट्रेलिया में ही पाया जाता है, ठीक है। यह एक विशेष प्रकार का पेड़ है जिसकी जड़ें टहनियों से लटकती हैं, ऐसा नहीं है, ये तो गलत है, ठीक है। अगला क्या है, इस पेड़ की जड़ें ज़मीन में उस गहराई तक जाती हैं जब तक कि पानी तक ना पहुंच जाएं, ये ठीक है। इस पेड़ के तने में पानी जमा रहता है और स्थानीय लोग पतले पाइप का उपयोग करके इस पानी को पीते हैं, ये भी बिल्कुल सही है, ठीक है। यानी कि इसका जो ऑप्शन है फर्स्ट, थर्ड एंड फोर्थ सही है, जो कि बी में मिल रहा है, इसलिए इसका जो करेक्ट ऑप्शन है कौन सा है, बी है। फिर अगला क्वेश्चन हाथियों के बारे में ही है। क्वेश्चन नंबर जो टेन है हमारा, ये भी हाथियों से रिलेटेड ही है। कह रहा है हाथियों, इसमें से भी हमें सही कथनों को चुनना है कूट का इस्तेमाल करके, ठीक है। हाथियों के झुंड में केवल हथिनियाँ और चौदह पंद्रह वर्ष के बच्चे ही रहते हैं, ये सही है। और क्या है, हाथियों के एक झुंड में किसी एक ही परिवार के सदस्य होते हैं, ये गलत है, यानी कि ये तो ठीक बात नहीं है। फिर क्या है, झुंड की सबसे बुजुर्ग हथिनी ही पूरे झुंड की नेता होती है, ये भी ठीक है। अगला ऑप्शन है <coughs> एक झुंड में हथिनियों और बच्चों की संख्या कितनी भी हो सकती है, ये भी ठीक नहीं है। यानी कौन सा सही, वन एंड थ्री, जो कि बी में मिल रहा है, इसलिए इसका बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, पंखुड़ियों के अंदर <clears throat> फूल के बीच में कुछ पतली पाउडर जैसी रचनाएं दिखाई देती है, जिन्हें हम कहते हैं, क्या कहते हैं, परागकोश, पराग, मूलांकुर, वर्तिकाग्र। तो दोस्तों इसको कहते हैं पराग, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे आ गए। कह रहा सांपों के संदर्भ में सही कथन चुनिए, यानी कि ये जो अभी स्टेटमेंट है हमें कोड का प्रयोग करना है, लेकिन उससे ये किसके बारे में है, सांपों के बारे में है, ठीक है। तो देखिए सांपों के बारे में क्या है, पहला, हमारे देश में केवल चार तरह के जहरीले सांप पाए जाते हैं, सही बात है, केवल चार तरह के ही हैं। वो अलग बात है कि सांप कोई भी दिख जाए लोग डर जाते हैं, और डरना भी चाहिए भाई, सांप कौन सा बोर्ड लगा के आता है कि नहीं मैं जहरीला हूँ, मैं जहरीला नहीं हूँ।
दूसरा कह रहा है नाग जहरीले सांपों का एक प्रकार है जिसे कोबरा कहते हैं। हाँ बिल्कुल, ये तो खतरनाक होता है। तीसरा है जहरीले सांप के चार खोखले दांत होते हैं। जब सांप किसी व्यक्ति को काटता है तो जहर इन खोखले दांतों से उसके शरीर में चला जाता है। नहीं, ये ठीक नहीं है। और अगला ऑप्शन क्या है, सांप के कांटे की दवाई सांप के जहर से ही बनाई जाती है, ये भी ठीक है। यानी वन टू एंड फोर सही है, तो पहला ऑप्शन कौन सा होगा, ए वाला होगा। इसका करेक्ट ऑप्शन क्या है, ए। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, नेपेंथिस एक ऐसा पौधा है जो मेढकों, कीड़ों मकोड़ों और चूहों जैसे छोटे जीवों को अपने अंदर फांस कर खा जाता है। हमारे देश में यह पौधा मेघालय में पाया जाता है। अभी पीछे भी हम लोगों ने ये क्वेश्चन किया था। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, आ, वैसे फोर्टीन ये सीरियली एक से नहीं चला है, अदरवाइज आज टोटल थर्टी नाइन क्वेश्चन हैं आप लोगों के लिए, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हाँ, यह देखा गया है कि पाचन क्रिया बाहर की अपेक्षा आमाशय के अंदर अधिक तेजी से होती है, क्योंकि इसका सही कारण क्या है। पहला ऑप्शन है पाचक रस, रस रच लिखा हुआ है लेकिन रस ही होगा, ठीक है। पाचक रस आमाशय के अंदर अम्लीय होते हैं जबकि बाहर वे क्षारीय होते हैं। आमाशय के अंदर भोजन की उपस्थिति में पाचक रस का उत्पादन बहुत ज़्यादा होता है। पाचक रस जब आमाशय के बाहर रखते हैं तो निष्क्रिय हो जाते हैं। आमाशय के अंदर भोजन का मंथन होता रहता है जिससे उसकी सतह का क्षेत्रफल बढ़ जाता है और एंजाइम की क्रिया तेज हो जाती है। यही बिल्कुल सुटेबल है, यानी कि डी वाला इसका करेक्ट ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, फिर से वही बात आ गई भैंस और बगुले वाली कहानी। भैंस की पीठ पर अक्सर बगुला पक्षी बैठा दिखाई देता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि बगुला भैंस की पीठ पर परजीवी कीट खाता है। आपने देखा होगा भाई, भैंस के ऊपर जो कीड़े लगे रहते हैं बगुला उसको खाता है और भैंस को आराम मिलता है। भाई कीड़े भैंस को काटते हैं, अब कीड़ों को उसने ख़त्म कर दिया तो ये सुइटेबल हो जाता है, ठीक है, इसीलिए वो बैठता है। तो दोनों का काम हो जाता है एक दूसरे की सहजीवी तभी तो हुए ना भाई। भैंस को <laughs> आराम मिल रहा है, कीड़ों से छुटकारा मिल रहा है, और वो बगुले को आहार मिल रहा है, उसकी भूख शांत हो रही है, इसीलिए एक दूसरे की मदद से, तो इसीलिए ये क्या होते हैं, सहजीवी होते हैं। तो अगला क्वेश्चन देखेंगे हम। <clears throat> क्वेश्चन नंबर सिक्स सिक्सटीन फिर से ओक के बारे में है, रेगिस्तानी ओक, जो कि हम पीछे इसके बारे में बात कर चुके हैं। रेगिस्तानी ओक के बारे में निम्नलिखित कथनों का सही अध्ययन कीजिए। रेगिस्तानी ओक एक वृक्ष है जिसकी ऊंचाई हमारी कक्षा के कमरे के लगभग बराबर अर्थात लगभग चार मीटर होती है। हाँ, ये तो सही है। दूसरा, इस वृक्ष की जड़ें नीचे वृक्ष की ऊंचाई तक लगभग तीस गुनी गहराई तक ज़मीन में नीचे जाती हैं और जब तक कि पानी तक ना पहुंच जाएं, ये भी बिल्कुल सही है। तीसरा, इस वृक्ष के तने में पानी एकत्रित होता है, ये भी ठीक है। यह वृक्ष अबू धाबी में पाया जाता है, ये गलत है, अभी तो बताया था ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। यानी फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड सही है, जो कि ए में मिल रहा है, इसलिए हमारा जो ऑप्शन है ये बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है।
देखेंगे आज का लास्ट क्वेश्चन दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 17। निम्नलिखित में से वह कौन सा जानवर है जिसके अगर दांत हमेशा बढ़ते रहते हैं, वो दांतों को बहुत अधिक लंबा ना होने देने के लिए वस्तुओं को काटते कुतरते रहते हैं? पहचान तो लिया होगा, बहुत ही कॉमन है ये, हैं? <clears throat> गिलहरी, ठीक है, चूहा, दीमक, गिलहरी, मछली, छिपकली, इसकी कौन सा है ये? गिलहरी। तो दोस्तों ये रहे आज के top most 39 question. I hope आप लोगों को बढ़िया से समझ में आया होगा। और शुरू से लेकर लास्ट तक वीडियो को देखा करें, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक किया करें, चैनल पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और दोस्तों अगर आपके किसी दोस्तों को ज़रूरत है जो पढ़ने लिखने वाले हैं उनके बीच शेयर भी कर दिया करें, ठीक है। तो मिलता हूं दोस्तों अगले वीडियो में। Thank you.